Hello everyone, welcome to Quant Study. मैं आपको जीए का सेक्शन कवर करवा रही हूँ। मैं आपको जीए का सेक्शन कवर करवा रही हूँ, GENERAL AWARENESS वाला, JKSSB की CLASS IV की RECRUITMENT के लिए। INDIAN GEOGRAPHY अभी हम कर रहे हैं और side by side capital state भी कर रहे हैं। अ, SAMBHAV sir आपको J&K की ज्योग्राफी और स्पोर्ट्स दोनों ही ऑलमोस्ट करवा चुके हैं। और मेरे लेक्चर को देखने के बाद वेडनेसडे को SAMBHAV sir का लेक्चर ज़रूर देखिएगा, क्योंकि उसमें वो सैम्पल पेपर लेकर आ रहे हैं जीए का, जो कि आप सब लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेगा। अगर आप लोगों को हमारी प्लेलिस्ट, अ, का, के बारे में नहीं पता है तो आप हमारे यूट्यूब के प्लेलिस्ट पे जाइएगा, वहाँ पे आपको JKSSB की रीजनिंग, मैथ्स और GENERAL AWARENESS की अलग-अलग से प्लेलिस्ट मिल जाएंगी। आपको जो भी टॉपिक पढ़ना हो आप प्लेलिस्ट में जाकर पढ़ सकते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि प्लीज़ कर लीजिए, और हमारे जो सोशल मीडिया हैंडल्स हैं उन्हें भी जाकर आप ज्वाइन कर लीजिए, जिनका लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, ताकि जो भी हमारे चैनल की अपडेट्स हैं वो आपको मिलती रहें। और TELEGRAM पे जो हमारे चैनल के क्विज़ होते हैं उन्हें भी आप अटेम्प्ट करके अपनी एग्ज़ाम की तैयारी को कंटिन्यू रख सकें। आज हम लोग पढ़ेंगे transport and minerals of India. अ, सबसे पहले ट्रांसपोर्ट देख लेते हैं। हमारे इंडिया में चार टाइप के ट्रांसपोर्ट हैं। एक यहाँ पर, अ, I think typing wise, uh, miss हो गया है। एक, अ, Railways है, वाटरवेज है, एयरवेज है और रोडवेज है। रोडवेज यहाँ पे मिस है क्योंकि, अ, I don't know why, but देखिए, अ, हम Railways देखते हैं सबसे पहले। इंडियन Railways का सिस्टम, अ, इंडियन Railways जो है वो हमारे एशिया का लार्जेस्ट सिस्टम है और फोर्थ लार्जेस्ट है वर्ल्ड में। ओके, एशिया में सबसे बड़ा रेलवे सिस्टम अगर किसी का है तो वो किसका है? इंडिया का। Okay, biggest departmental public undertaking है। पहले जो इलेक्ट्रिक ट्रेन यहाँ पर चली थी वो डेक्कन क्वीन थी, जो 1929 में चली थी। आपको ईयर याद रखने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको ये याद होना चाहिए कि ये बॉम्बे से पूना के बीच में चली थी। और जो फास्टेस्ट ट्रेन है हमारी इंडिया की वो क-, कौन सी है? शताब्दी एक्सप्रेस। ओके, उसकी स्पीड है 140 किलोमीटर्स पर आवर। अगर हम बात करें लॉन्गेस्ट रेलवे प्लेटफॉर्म की तो गोरखपुर रेलवे स्टेशन जो है वो लॉन्गेस्ट है और ये वर्ल्ड में लॉन्गेस्ट है। मुंबई जो है यहाँ पर mostly maximum number of train जो हैं वो मुंबई में ही जाती हैं। फर्स्ट मेट्रो रेल जो थी इंडिया में वो कोलकाता में इंट्रोड्यूस हुई थी, जो कि चली थी डमडम से, अ, बेलगाचा, बेलगाचिया के बीच में।
अगर हम कोंकण Railways की बात करें, ये भी हम, हमें पता है कि Railways का ही एक पार्ट है, but I will clear this fact कि ये इंडियन Railways का पार्ट नहीं है, ये मिनिस्ट्री ऑफ Railways के अंडर आता है, क्योंकि ये एक प्रोजेक्ट था एक्चुअली में जो महाराष्ट्र, गोवा और कर्नाटका को श-, अ, का जो डिस्टेंस है वो शॉर्टन करने के लिए बनाया गया था। क्योंकि अगर हम, अ, रोड वाइज अगर इसके रेलवे ट्रैक्स बनाते तो बहुत लंबा जा रहा था। तो कोंकण Railways ना सिर्फ इन चीज़ों में, जबकि और भी जो प्रोजेक्ट्स हों जहाँ पर डिफ़िकल्ट टेरेन्स हों, डिफ़िकल्ट टेरेन्स मतलब जहाँ पर कंस्ट्रक्शन करना, अ, डिफ़िकल्ट हो, वहाँ पर कोंकण Railways हमारे जो हैं काफ़ी हेल्पफुल हैं। जो हमारा, अ, ये वाला प्रोजेक्ट था महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटका का, उसकी टोटल लेंथ है 738 किलोमीटर्स और ये पनवेल से मैंगलोर तक जाता है, जो कि कनेक्ट करता है महाराष्ट्र टू कर्नाटका। अब ये देखिए, ये मैंने पिक्चर आपको डिस्प्ले करने के लिए बताई है कि देखिए कितना मुश्किल था इस ट्रैक को बनाना, रेलवे ट्रैक को। बट अगर आप अब जाके, अ, कोंकण रेल में आप ट्रैवल करेंगे तो इसकी खूबसूरती का कोई, अ, कोई ऑल्टरनेटिव ही नहीं है। Okay, let's move forward to our water transport. अगर हम वाटर ट्रांसपोर्ट की बात करें तो टोटल लेंथ जो है वाटर ट्रांसपोर्ट की वो 14,500 किलोमीटर्स है, जिसमें हमारे रिवर्स, कैनाल्स, बैक वाटर्स ये सब आ जाते हैं, जिसमें से बोट्स के थ्रू कितना कवर हो पाता है 5685 किलोमीटर्स। ये आपको रफली याद करने की ज़रूरत है फिगर्स को। आपको, अ, ये पता होना चाहिए कि टोटल नेविगेबल लेंथ कितनी है वाटरवेज की, बस। अ, और उसके बाद आप याद कर लीजिएगा कि 5500 के आसपास आपकी बोट्स से कवर हो जाती है, ठीक है। अ, पहले जब तक, अ, Railways नहीं आया था तो हमारा जो वाटरवेज था वही चीफ मोड होता था ट्रांसपोर्ट का, और जैसे ही रोड और Railways दोनों ही हमारे इम्प्रूव होना शुरू हो गए तो वाटरवेज की थोड़ी इंपॉर्टेंस कम हो गई। अब साउथ में तो ऑफ कोर्स ये है ही है, बट अब जब अगर हम नॉर्थ में देखें तो नॉर्थ में अब रिवर्स वगैरह में ट्रैवल करने के लिए हम लोग बोटिंग का यूज़ नहीं करते हैं। ओके, सो इनलैंड वाटरवेज जो होते हैं इसमें हम, अ, जनरली जो इंडिया के अंदर अंदर जो हमें ट्रैवल करना है ना, that comes under inland waterways. तभी रिवर्स, कैनाल्स, बैक वाटर्स, क्रीक्स ये सब जो है वो इनलैंड वाटरवेज में इंक्लूड होते हैं। अगर हम दूसरे वाटरवे की बात करें दैट इज़ ओशियानिक और कोस्टल वाटरवेज, ये जो है हमारे, ये जनरली हमारे कनेक्टिविटी बढ़ाने के काम आती है। तो इसकी जो आपको पता है कि 7500 किलोमीटर्स के अराउंड हमारी इंडिया की कोस्ट लाइन है, जहाँ पर 12 मेजर और 187 के अराउंड माइनर पोर्ट्स हैं, ठीक है। और ये इम्पॉर्टेंट रोल, मैंने अभी आपको बताया, इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं ट्रांसपोर्ट सेक्टर में इंडिया की इकोनॉमी में, ओके, क्योंकि यही हमारी कनेक्टिविटी बढ़ाते हैं बाकी कंट्रीज से भी।
अगर हम आ, इंडिया के वाटरवेज की बात करें जैस तो देखिए इंडिया के एक्चुअली में फाइव वाटरवेज हैं और एक और बन रहा है अभी। तो अगर हम पहले वाटरवे की बात करें तो which is this one national waterway one which covers Haldia to uh, Allahabad which is the longest water national waterway. ये रहा इलाहाबाद, ये रहा वेट uh, मैं आपको हल्दिया दिखाती हूँ। ये देखिए ये रहा आपका हल्दिया। ओके अगर आप सेकंड वाटरवे की बात करें which is Dubri to Sadiya, ठीक है, ये रहा आपका सेकंड वाटरवे डुबरी और सादिया। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। देखिए अगर थर्ड वाटरवे की बात करें तो थर्ड वाटरवे जो है हमारा सबसे स्मॉलेस्ट, अगर लॉन्गेस्ट है तो national waterway one which is Allahabad to Haldia, और सबसे जो स्मॉलेस्ट है that is national waterway three which is Kollam to Kottapuram. Okay, ये देखिए ये सिर्फ केरला के अंदर है ये वाला पार्ट। ओके, उसके बाद नेशनल जो वाटरवे अगर हम फोर की बात करें which covers Kakinada to Puducherry, ये हमारा सेकंड लॉन्गेस्ट हमारा नेशनल वाटरवे है। ये देखिए काकीनाडा से पुडुचेरी, ठीक है। और हमारा एक और है वाटरवे विच इज, देखिए this is Goinkhali to Talcher. ये देखिए गोइनखली आपका यहाँ पे कहीं होना चाहिए टू टालचर। ओके, ठीक है, ये हो गया। अब एक और वाटरवे अभी हमारा बन रहा है, जब ये बन जाएगा तो ये सबसे स्मॉलेस्ट बन जाएगा automatically which is on Barak river. Okay, ये लाखीपुर से बांगा के बीच में है। ये मोस्टली नॉर्थ ईस्ट में के वाटरवेज को कवर करता है। देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए ये डराक रिवर है, यहाँ पर बन रहा है ये। ओके, आई होप आपको सब समझ आ गया होगा। तो ये हमारे मेजर पोर्ट्स हैं हमारे इंडिया के। अब इनके बारे में भी बात कर लेते हैं। अगर हम लोग बात करें पैराडीप, अगर हम लोग बात करें इंदौर की, तो ये मोस्ट मॉडर्न माना जाता है। अगर हम टूटीकॉन की बात करें तो ये सदर्न मोस्ट पोर्ट है हमारे इंडिया का। पोर्ट ब्लेयर की बात करें तो स्ट्रेटेजिकली इंपॉर्टेंट है हमारे इंडिया के लिए। अगर विशाखापट्टनम की बात करें तो विशाखापट्टनम हमारा डीपेस्ट पोर्ट है इंडिया का। ओके, अगर हम लोग पैरादीप की बात करें तो पैरादीप जो है हमारा एक्सपोर्ट्स जो है वो रॉ आयरन का हमारा एक्सपोर्ट्स जो है वो जापान तक पहुंचाता है। इस पोर्ट के थ्रू हमारा आयरन का एक्सपोर्ट होता है। ओके, अगर हम लोग जवाहरलाल नेहरू पोर्ट की बात करें जो कि हमारा महाराष्ट्र में है, तो ये हमारा फास्टेस्ट ग्रोइंग है। और अगर हम मुंबई पोर्ट की बात करें तो हमारा बिजिएस्ट और बिगेस्ट पोर्ट अगर कोई है तो वो कौन सा है? हमारा मुंबई पोर्ट। और एक और पोर्ट है जिसको आपको याद रखना है, that is tidal port, which is the child, जिस time पे हमारी पार्टीशन हुई थी गुजरात की, तो टाइडल पोर्ट से हमारी जो है पार्टीशन हुई थी। ओके, सो ये रहे आपके पोर्ट्स। चलिए आगे चलते हैं। जो मैंने आपको इन्फॉर्मेशन दी है वो सारी इस पीडीएफ में नहीं मिलेगी, तो जो मैं आपको पढ़ा रही हूँ एक्स्ट्रा, आप प्लीज़ कहीं ना कहीं नोट्स बना लीजिएगा। तो ये देखिए, ये आपके कुछ इंपॉर्टेंट पोर्ट्स हैं जो मैंने अभी आपको बताए, जो कि आपकी एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट बनते हैं। अब चलते हैं अपने एयर ट्रांसपोर्ट पे। जो, जो हमारे जे आर डी टाटा थे वो हमारे पहले पर्सन थे जिन्होंने इंडिया में जो बैठे थे फ्लाइट पे, सोलो फ्लाइट पे बैठे थे, जो कि चली थी मुंबई से कराची तक। फिर उन्होंने ही टाटा एयरलाइंस लाई थी, जो कि दो मेन रूट्स पर चलती थी, मुंबई से थिरुवनंत थिरुवनंतपुरम, और दो साल के बाद ही उन्होंने मुंबई और दिल्ली का भी रूट बना लिया था। हमारा जो बैंगलोर सिटी है वो एविएशन मैन्युफैक्चरिंग हब माना जाता है, और तीन जो हमारी लार्जेस्ट एयरलाइंस हैं हमारी इंडिया की इस time पे पैसेंजर के accordingly, that is IndiGo, Jet Airways and SpiceJet. अगर हम लोग बात करें हमारे इंडिया की, तो हमारे इंडिया में 34 इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स हैं, जिनमें से ये कुछ मैंने आपको एयरपोर्ट्स जो हैं ये इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो ये आपको I, I would highly recommend कि आपको याद रखने चाहिए अगर आपको एग्ज़ाम क्लियर करना है। इनमें से कोई एक ही आएगा, बट कौन सा आएगा वो आपको नहीं पता, इसलिए आपको ये लर्न करना ज़रूरी है। ओके, जिस जैसे ये जो नेताजी सुभाष चंद्र बोस इंटरनेशनल एयरपोर्ट है ये ज़रूरी है, कोलकाता का है ये। ओके, छत्रपति शिवाजी एयरपोर्ट ये तो हम सबको पता है बेंगलुरु में है। अगर हम लोग बात करें अपने गोवा के, गोवा के तो गोवा एयरपोर्ट ही है, तो वहाँ पे ज़्यादा याद करने की आपको ज़रूरत नहीं है। ओके, सरदार वल्लभ भाई पटेल एयरपोर्ट भी है जो कि अहमदाबाद में है। ओके, अब आप मुझे कमेंट में करके बताएंगे कि इनमें से सबसे लार्जेस्ट एयरपोर्ट हमारा कौन सा है। तो ये रहे हमारे इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स जो कि हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है। अब रोड ट्रांसपोर्ट पर चलते हैं। इंडिया का जो रोड ट्रांसपोर्ट है, इंडिया का जो रोड ट्रांसपोर्ट है वो सेकंड लार्जेस्ट है वर्ल्ड में। इसकी जो टोटल लेंथ है रोड की वो कितनी है, 54 लाख किलोमीटर्स। ओके, और अब तो मुझे लगता है कि ये डेटा रिवाइज होता रहता है, तो इसका आपको एक रफ आइडिया ही होना चाहिए, क्योंकि हमारी इंडिया की जो रोड फैसिलिटीज़ हैं वो हमारी जो गवर्नमेंट है वो बढ़ाने की ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश कर रहे हैं। ओके, तो अगर हम रोड ट्रांसपोर्ट की ही बात करें तो रोड्स को हमने national highways, state highways, district highways, village roads और बॉर्डर रोड्स में क्लासीफाई करा हुआ है, जिसमें से नेशनल हाईवेज को सेंट्रल गवर्नमेंट मेंटेन करती है, स्टेट हाईवेज को स्टेट गवर्नमेंट मेंटेन करती है, डिस्ट्रिक्ट हाईवेज को डिस्ट्रिक्ट बोर्ड जो है वो मेंटेन करता है, और बॉर्डर रोड्स और इंटरनेशनल हाईवेज जो होते हैं वो दोनों भी सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर आते हैं। अब रोड ट्रांसपोर्ट में ना हमारा एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट जो फैक्ट बनता है दैट इज़ गोल्डन क्वाड्रिलेटरल, जो हमारी चार मेजर मेट्रो सिटीज़ को रोड बनाया गया है, जो इन चार मेट्रो सिटीज़ को जोड़ता है, which are Delhi, Mumbai, Chennai and Kolkata. Okay, तो अब हम चलते हैं आगे, नेशनल हमारे हाईवेज देख लेते हैं। अब ये सब क्या आपको याद करने हैं? नहीं, आपको ये सब लर्न नहीं करने हैं। मैं आपको बताती हूँ कि कौन-कौन सा आपके लिए इम्पोर्टेंट है। सबसे पहले आपको नेशनल हाईवे सिक्स के बारे में पता होना चाहिए। ओके, अब देखिए नेशनल हाईवे सिक्स जो है ना हमारे इंडिया में सिक्स्थ नंबर पर ही आता है, तो that is a very good fact. आपको ज़्यादा याद करने की ज़रूरत ही नहीं है, आपको सिर्फ पता होना चाहिए कि नेशनल हाईवे सिक्स जो है वो कहाँ से कहाँ तक है। ओके, अब बाकी नेशनल हाईवे वन से लेके एट तक कुछ ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है, तो आगे चलते हैं, देखते हैं कोई और इम्पोर्टेंट मिल जाए हमें तो। अब देखिए national highway forty four which which covers Srinagar to what Visakhapatnam, it is the longest highway of India. Okay, उसके बाद अगर सेकंड नंबर पर कोई आता है that is this national highway twenty seven, ये आपको पता होना चाहिए। उसके बाद नेशनल हाईवे uh, जो ये जो नेशनल हाईवे नाइनटीन है वो आपका टेंथ नंबर पर आता है। ओके, नेशनल हाईवे नाइनटीन आपका टेंथ नंबर पर आता है, ये आपको पता होना चाहिए बस। ठीक है, आपको मैंने चार पांच बता दिए जो आपको पता होने चाहिए। उसके अलावा अगर कोई आपके लिए इम्पोर्टेंट है that is this one national highway fifty six, ये भी आप देख लीजिएगा। ठीक है, तो कुछ नेशनल हाईवेज के बारे में आपको पता होना चाहिए कि सबसे शॉर्टेस्ट कौन सा है, सबसे लॉन्गेस्ट कौन सा है, ये सब आपको पता होना चाहिए। और बाकी आपको सारे नेशनल हाईवेज याद करने की ज़रूरत नहीं है। आपको मैं आपको यही बोलूँगी कि टॉप थ्री जो हैं नेशनल हाईवेज या वो आपको पता होने चाहिए, और जो सबसे स्मॉलेस्ट है वो पता होना चाहिए। ठीक है, ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं। देखिए ये हमारे नेशनल हाईवेज हैं। अगर हम बात करें तो देखिए जो हमारा नेशनल हाईवे 44 है वो श्रीनगर से लेके कन्याकुमारी तक, which is our longest national highway, ठीक है, ये कवर होता है। फिर अगर हम सेकंड लॉन्गेस्ट की बात करें तो वो कहाँ तक है, पोरबंदर से जोरबट तक, ठीक है। ये हमारा नेशनल हाईवे कौन सा है, 27, ओके। उसके बाद अगर हम बात करें नेशनल हाईवे जो है हमारा 48 पनवेल से लेके कहाँ तक, न्यू दिल्ली तक, this is the third longest हमारा नेशनल हाईवे जो है, ओके। तो ये आपको थोड़े बहुत पता होने चाहिए, ये इमेज आप देख लीजिएगा, this is very important for your, from your exam point of view, okay. Let's move forward. ये रहा हमारा गोल्डन क्वाड्रिलेटरल जो दिल्ली, मुंबई, ठीक है, दिल्ली, मुंबई और चेन्नई और कोलकाता को कवर करता है, ठीक है। ये हमारे चार सिटीज़ हैं, इनको कवर करके ये गोल्डन क्वाड्रिलेटरल वाला रोड बना हुआ है। सो, आपको सिर्फ ये सिटीज़ याद रखनी है। Let's move forward. अब हम देखते हैं अपने मिनरल्स को जो हमारे इंडिया में मेजरली पाए जाते हैं। स्टार्ट uh, करते हैं आयरन से। आयरन की हमारे जो uh, देखिए आयरन जो है ना हमारे इंडिया में, आपको ये याद रखना कि आयरन ओर जो है वो मेनली कहाँ पर होती है, सिंगबम में, ठीक है, सिंगबम में, बिहार में और मयूरभंज में, उड़ीसा में। आयरन ओर सिर्फ यही दो माइंस में मिलती हैं मेजरली, तो आपको ये पता होना चाहिए। और जो मेजर आपके स्टील प्लांट्स हैं जैसे कि जमशेदपुर, भिलाई, बोकारो, ये सब पता होना चाहिए कि ये कौन सी स्टेट्स में है, ठीक है। उसके अलावा कोल को हम लोग ब्लैक डायमंड भी बोलते हैं, क्यों? क्योंकि हमारा जो डायमंड है वो किससे बनता है, कोल से बनता है, ओके। तो प्रोडक्ट्स जैसे कि ये नाइलन, केमिकल्स, ये सब के बीच में कोल की ही यूज़ होती है इसको बनाने के लिए, परफ्यूम्स में भी इनफैक्ट, ठीक है। कोल जो है हमारा मेजरली कहाँ पे, बिहार, वेस्ट बंगाल, दामोदर वैली, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश और मध्य प्रदेश। दैट मीन्स कि हमारे जो इंडिया का जो हमारा ईस्टर्न पार्ट है यहाँ पर जो ये जो वेस्ट बंगाल वाली साइड वाला कवर करता है टिल मध्य प्रदेश, ये वाला पार्ट जो है वो कोल से भरा हुआ है, ओके। तो अगर आप देखें तो इसमें जो इम्पोर्टेंट आपको याद करना है दैट इज़ झारिया बिहार में और रानीगंज वेस्ट बंगाल में, ये लार्जेस्ट कोल माइंस है इंडिया की। कौन सी? झारिया और रानीगंज, ओके। तो let's move forward to our next mineral which is petroleum. Petroleum is our black gold, okay. इसको ब्लैक गोल्ड भी बोला जाता है और ये कहाँ पर पाया जाता है? डिगबोई में, अंकलेश्वर में, कलोल में, ठीक है। मतलब मेजर स्टेट्स अगर आप देखें असम, गुजरात और बॉम्बे हाई में पाया जाता है, ठीक है। ये तीन जगह पे हमारा पाया जाता है, तो ये लर्न करना ज़्यादा मुश्किल नहीं है, ठीक है। अब मैंगनीज़ की अगर हम बात करें तो मैंगनीज़ हमारा जो है वो मेजर प्रोडक्ट होता है जो स्टील बनाने में हमारे काम आता है। इंडिया जो है वो one of the largest producers है किसकी, मैंगनीज़ प्रोडक्शन की, कहाँ पर, वर्ल्ड में, ओके। और ये कहाँ कहाँ पर, उड़ीसा, कर्नाटका, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र में पाया जाता है। अगर हम माइका की बात करें तो माइका हमारा लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है वर्ल्ड में, हमारा इंडिया जो है। और ये कहाँ पर पाया जाता है, हज़ारीबाग डिस्ट्रिक्ट, मुंगेर और गया में, ओके। और जो हमारा माइका है, क्योंकि लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है, जो भी कंट्री किसी चीज़ की लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है मेजरली वो लार्जेस्ट एक्सपोर्टर भी बन जाती है, तो mostly large quantity of mica जो है हमारा एक्सपोर्ट हो जाता है बाहर, ओके। बात करते हैं एल्यूमिनियम की, तो एल्यूमिनियम आपको पता ही है, हमारे घर में एल्यूमिनियम की फॉइल्स भी यूज़ होती हैं, तो वैसे ही एल्यूमिनियम की बहुत सारी चीज़ें हमारे घर में यूज़ होती हैं in our bathrooms and all. तो एल्यूमिनियम जो है वो लाइट है बट हार्ड मेटल है। अगर इसकी और को देखा जाए तो उसे बॉक्साइट बोलते हैं, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है, ये आपके एग्जाम में आ सकता है, ठीक है। उसके बाद बॉक्साइट की हमारी जो मेजर स्टेट्स हैं, इसे आपको ज़्यादा याद करने की ज़रूरत नहीं है, एक रफ आइडिया होना चाहिए, बहुत है। स्टेट्स के ऊपर ज़्यादा फोकस मत कीजिएगा, जहाँ पर मेजर माइंस या फिर मेजर आपकी कोई जैसे लार्जेस्ट कोल माइंस के बारे में मैंने आपको बताया था, तो वो आपको पता होना चाहिए। ये सारी स्टेट्स का आपको एक रफली आइडिया होना चाहिए कि ये मिलता किस साइड पे है। तो मैंने आपको पहले भी बताया है कि मैप देखिए और आराम से आप इसे कर सकते हैं, ठीक है। अब कॉपर की बात करें तो गुड कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी का, जिंक के साथ अगर अलॉय करें तो ब्रास बन जाता है, टिन के साथ अगर अलॉय करें तो ब्रॉन्ज बन जाता है, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। और ये मेजरली खेतरी में पाया जाता है और बाकी थोड़ा थोड़ा आंध्र प्रदेश, यूपी और तमिलनाडु में भी पाया जाता है, बट मेनली आपको खेतरी याद रखना है, ओके। फिर आगे हमारा गोल्ड और डायमंड। गोल्ड की अगर हम बात करें तो गोल्ड हमारा सिर्फ कोलार और अनंतपुरम में पाया जाता है, मतलब आंध्र प्रदेश और सिर्फ कर्नाटका में ही हमारा गोल्ड प्रोड्यूस होता है। और डायमंड की अगर हम बात करें तो सिर्फ पन्ना माइंस में हमारा डायमंड प्रोड्यूस होता है, जो कि है मध्य प्रदेश में। Okay, with that I complete my geography lecture. आज की हम स्टेट्स देख लेते हैं। पहली स्टेट है केरला, जिसकी कैपिटल है तिरुवनंतपुरम। आप मैप में इसकी लोकेशन को देख ही सकते हैं। डिस्ट्रिक्ट्स यहाँ पे 14 हैं। इसे स्पाइस गार्डन ऑफ इंडिया भी बोला जाता है, गॉड्स ओन कंट्री भी बोला जाता है और लैंड ऑफ बैक वाटर्स भी बोला जाता है। यहाँ पर हाईएस्ट सेक्स रेशो है, सेकंड हाईएस्ट लिटरेसी रेट है यहाँ पे, फर्स्ट ऑफ कोर्स त्रिपुरा में है, और क्लीनेस्ट स्टेट बोला गया था इसे अलॉन्ग विद सिक्किम। अगर मेजर रिवर्स की बात करें तो पेरियार और पंबा यहाँ पर मेजर रिवर्स हैं। स्टेट एनिमल की बात करें तो इंडियन एलिफेंट, स्टेट फ्लावर की बात करें तो गोल्डन शार, जिसको कनिकोना भी बोला जाता है। स्टेट बर्ड को भी की बात करें तो ग्रेट हॉर्नबिल। रामसर साइट्स यहाँ पर जो फेमस है that is Vembanad Kole wetland, Ashtamudi wetland और सस्तम सस्थमकोटा लेक। ये हमारी रामसर साइट्स हैं यहाँ की। नेशनल पार्क्स यहाँ पे है Eravikulam national park, Periyar national park, Silent Valley national park और अनामुड़ी शोला नेशनल पार्क। आप, आपने पढ़ा था पिछले लेक्चर्स में कि अनामुड़ी भी आ, किसी घाट्स की हाईएस्ट पीक है। आपको मुझे बताना है कौन सी। बायो रिजर्व की अगर हम बात करें तो नीलगिरी बायो रिजर्व और अगस्तमलाई जो कि अभी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बहुत बारी पेपर्स में आती है। अगस्तमलाई बायो रिजर्व जो है हमारी केरला में है। नेक्स्ट स्टेट हमारी देख लेते हैं कर्नाटका, जिसकी हमारी जो कैपिटल है Bengaluru, which is also called Silicon Valley of India. Okay, यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट्स हैं थर्टी। ये जाना जाता है अपनी कॉफ़ी प्रोडक्शन के लिए, ये सबसे लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है कॉफ़ी का। मैसूर पैलेस जो है वो it's just like Taj Mahal, like Taj Mahal is famous in our North India, Mysore Palace is famous in our South India. Major rivers जो है यहाँ पे है कृष्णा और कावेरी। स्टेट एनिमल है एशियन एलिफेंट, स्टेट बर्ड है इंडियन रोलर। स्टेट ट्री अगर की बात करें तो सैंडलवुड। वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हैं यहाँ पे group of monuments at Hampi और uh, पट्टा पट्टाडकल, ठीक है। नेशनल पार्क्स की अगर हम बात करें तो कुद्रेमुख, बांदीपुर, राजीव गांधी बांदीपुर बहुत इंपॉर्टेंट है, राजीव गांधी, बनरघटा और नगरहोल नेशनल पार्क्स जो हैं ये इंपॉर्टेंट है। वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज की अगर हम बात करें तो दांदेली बहुत आता है एग्जाम्स में, कावेरी नेशनल पार्क बहुत आता है, उसके अलावा भद्र और B R hills wildlife sanctuary भी यहाँ पर है। Okay, with that I complete your geography part. आज लास्ट लेक्चर था आपकी ज्योग्राफी का, इसी के साथ आपका INDIAN GEOGRAPHY खत्म होता है। आज भी छः क्वेश्चंस हैं आपके लिए। आई होप आपको, आप ये कमेंट में करेंगे इन सारे का आंसर। और uh, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो आप इसे लाइक कर दीजिएगा। अगर आपको कोई भी डाउट हो इस वीडियो के रिगार्डिंग तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइएगा। Uh, thank you so much, and with le- next lecture I will come with a new topic, with a new subject. Till then, keep studying hard and God bless you.